हेलो फ्रेंड्स, मैं गोविंद कुमार आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस क्लास में हम कक्षा 9 हिंदी विषय के अध्याय 6 premchand ke phate joote के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को शेयर करो, लाइक कर दो और साथ ही अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न दिया है वो है हमारे पास हरिशंकर परसाई ने, जो इस चैप्टर के लेखक है, हरिशंकर परसाई ने प्रेमचंद का जो शब्द चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है उससे प्रेमचंद के व्यक्तित्व की कौन-कौन सी विशेषताएं उभर कर आती है। यानी इस चैप्टर में प्रेमचंद के बारे में जो वर्णन किया गया है उसको पढ़ने के बाद हमारे मन में प्रेमचंद की कौन-कौन सी विशेषताएं उभर कर सामने आती है, यानी कि उनका व्यक्तित्व कैसा था उसके बारे में हमें क्या-क्या जानकारी प्राप्त होती है। तो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद हमें सबसे पहले जो प्रेमचंद की बात या व्यक्तित्व का ज्ञान होता है वो होता है कि प्रेमचंद का व्यक्तित्व बहुत ही क्या था, सीधा साधा था। उनके व्यक्तित्व में किसी भी प्रकार का कोई दिखावा नहीं था। दूसरा व्यक्तित्व क्या पता चलता है, वे एक स्वाभिमानी व्यक्ति थे। कैसे व्यक्ति थे? स्वाभिमानी व्यक्ति थे। किसी और की वस्तु मांगना उनके व्यक्तित्व के खिलाफ था, यानी वो कभी भी किसी दूसरे से किसी भी प्रकार की कोई वस्तु नहीं मांगते थे। इन्हें समझौता करना मंजूर नहीं था, यानी वो आसानी से समझौता नहीं करते थे। ये परिस्थितियों के गुलाम नहीं थे, यानी कि वो परिस्थितियों के सामने झुककर चलने वालों में से नहीं थे। वो परिस्थितियों का डटकर क्या करते थे, मुकाबला करते थे, और यही उनके व्यक्तित्व की महत्वपूर्ण विशेषता थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, वो दिया गया है, सही कथन के सामने राइट का निशान लगाइए। हमारे सामने चार कथन दिए हुए हैं, इनमें से जो कथन सही है उसके सामने हमें राइट का निशान लगाना है। पहला कथन है, बाएं पांव का जूता ठीक है मगर दाहिने जूते में बड़ा छेद हो गया है जिसमें से अंगुली बाहर निकल आई है। तो क्या यह कथन सही था? तो यह कथन बिल्कुल क्या है, यह कथन बिल्कुल गलत है। ठीक है, दूसरा कथन है, लोग तो इत्र छुपड़ कर फोटो खिंचाते हैं जिससे फोटो में खुशबू आ जाए। क्या प्रेमचंद ने ऐसा कहा था? हाँ बिल्कुल, यह कथन सही है। ठीक है, तीसरा, तुम्हारी यह व्यंग्य मुस्कान मेरे हौसले बढ़ाती है। क्या यह कथन भी सही है? यह कथन बिल्कुल गलत है।
ठीक है, ये कथन सही नहीं है, ऐसा प्रेमचंद ने नहीं कहा था। चौथा, जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ अंगूठे से इशारा करते हो, क्या यह कथन सही है? तो यह कथन भी गलत है। तो केवल दूसरा वाला कथन सही है, बाकी तीनों कथन गलत है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या तीन, वो दिया है, नीचे दिए गए पंक्तियों में निहित व्यंग्य को स्पष्ट कीजिए। हमारे सामने तीन पंक्तियां दी गई है और इन पंक्तियों में क्या व्यंग्य या क्या आशय छुपा हुआ है उसको हमें स्पष्ट करना है। देखिए, पहला वाक्य है, जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है, अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई है और एक जूते पर पच्चीस सौ टोपियां न्यौछावर होती है। यानी कि जो हरिशंकर परसाई है, इन्होंने इस चैप्टर में जो ये कथन कहा है इसका वास्तव में आशय क्या है, उस आशय को हमें समझाना है। तो इस कथन का मतलब यह है कि यहाँ पर जूते का जो आशय है वो किससे है, वो समृद्धि से है, तथा टोपी किसकी प्रतीक है, टोपी मान, मर्यादा और इज्जत का प्रतीक है। वैसे तो इज्जत का महत्व संपत्ति से क्या है, अधिक है, परंतु आज की परिस्थिति में इज्जत को समाज के समृद्ध एवं प्रतिष्ठित लोगों के सामने क्या करना पड़ता है, झुकना पड़ता है। यानी आजकल समाज में केवल उसी की मान मर्यादा और इज्जत होती है जो कैसा होता है, जो धनवान होता है या समृद्ध होता है। आजकल किसी अन्य आधारों पर किसी का मान सम्मान को निर्धारित नहीं किया जाता, बल्कि धन दौलत के आधार पर किसी के मान सम्मान को निर्धारित किया जाता है। आ रहा है समझ में? तो अब लेखक के कहने का मतलब यही है कि अब जूते की कीमत क्या हो गई है, टोपी की तुलना में बढ़ गई है। अब मान मर्यादा और इज्जत का कोई महत्व नहीं है। अब केवल आपके पास अगर धन दौलत ज्यादा है तो निश्चित रूप से आपकी लोग इज्जत करेंगे। दूसरा है जो कथन है, वो दूसरा कथन दिया हुआ है, तुम पर्दे का महत्व ही नहीं जानते, हम पर्दे पर क्या हो रहे हैं, कुर्बान हो रहे हैं। तो इस कथन का यहाँ पर जो आशय है, तो यहाँ पर पर्दे का संबंध किससे है, इज्जत से है। जहां कुछ लोग इज्जत को अपना सर्वस्व यानी कि सब कुछ मानते हैं तथा उस पर अपना सब कुछ न्योछावर करने को भी क्या रहते हैं, तैयार रहते हैं। वही दूसरी ओर समाज में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनके लिए इज्जत क्या है, बिल्कुल महत्वहीन है, उनके लिए इज्जत की कोई परवाह नहीं है। ठीक है, अगला कथन है, जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ हाथ ही हाथ की नहीं पाव की अंगुली से इशारा करते हो। इस कथन का आशय क्या हो जाएगा, कि प्रेमचंद गलत वस्तु या व्यक्ति को इस लायक नहीं समझते थे कि उनके लिए अपने हाथ का प्रयोग करके हाथ के महत्व को क्या करे, कम करे, बल्कि ऐसे गलत व्यक्ति या वस्तु को पैर से संबोधित करना ही उसके महत्व के अनुसार क्या है, उचित है। यानी कि प्रेमचंद का कहना था कि जो व्यक्ति इज्जत के लायक ही नहीं है, सम्मान के लायक ही नहीं है, उसकी तरफ हाथ से इशारा करने की बजाय पाव की अंगुलियों से इशारा करना ही क्या है, बेहतर है। ठीक है, चलिए, तो ये आपका तीसरा प्रश्न था। अगला प्रश्न है वो है, पाठ में एक जगह लेखक सोचता है कि फोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो फिर पहनने की पोशाक कैसी होगी, लेकिन अगले ही पल वह विचार बदलता है कि नहीं नहीं, इस आदमी की अलग-अलग पोशाकें नहीं होगी। आपके अनुसार इस संदर्भ में प्रेमचंद के बारे में लेखक के विचार बदलने की क्या वजह हो सकती है? यानी पहले तो लेखक ने प्रेमचंद के बारे में कुछ अलग सोचा और फिर उन्होंने कुछ अलग सोचा, तो इस सोच के बदलने का जो उनकी कपड़ों के प्रति सोच थी, उस कपड़ों के प्रति सोच के बदलने की वजह क्या रही होगी, वो वजह हमें यहाँ पर बतानी है। तो पहले लेखक प्रेमचंद के साधारण व्यक्तित्व को परिभाषित करना चाहते हैं कि खास समय में ये इतने साधारण है तो साधारण मौकों पर ये इससे भी अधिक साधारण होते होंगे। परंतु फिर बाद में लेखक को ऐसा लगता है कि प्रेमचंद का जो व्यक्तित्व है वो दिखावे की दुनिया से क्या है, बिल्कुल अलग है, क्योंकि वे जैसे भीतर है वैसे के वैसे कहा है, बाहर भी वैसे के वैसे ही है, यानी कि उन्हें दिखावटी दुनिया पसंद नहीं है। आ रहा है समझ में? तो इस वजह से लेखक पहले क्या समझ रहा था, लेखक पहले प्रेमचंद के बारे में ये समझ रहा था कि शायद हो सकता है कि फोटो खिंचाने के लिए उनकी ये एक ड्रेस होगी और साधारण मौकों पर पहनने के लिए उनकी अलग ड्रेस होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। जैसा प्रेमचंद पोशाक पहनकर उस समारोह में गए थे, ठीक है, या उस जो भी उस समय जो जहां पर लेखक ने प्रेमचंद को देखा था वहां पर उन्हें दिखाई दे रहे थे, वैसे की वैसी पोशाक वो अन्य मौकों पर भी पहना करते थे, उनके पास कोई अलग-अलग पोशाकें नहीं थी। ठीक है, तो इस वजह से लेखक की जो सोच है वो प्रेमचंद के व्यक्तित्व को देखकर क्या हो गई, फिर बदल गई। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पांच, आपने यह व्यंग्य पढ़ा, इसे पढ़कर आपको लेखक की कौन सी बातें आकर्षित करती है? यानी कि चैप्टर में क्या है, कई सारी बातों पर व्यंग्य किया गया है, यानी प्रेमचंद को आधार बनाकर कई सारी समाज में जो आज कुरीतियां व्याप्त है उन कुरीतियों पर व्यंग्य किया गया है। तो इसे पढ़कर हमें, यानी कि हमें लेखक की कौन सी बातें क्या करती है, आकर्षित करती है। तो देखें लेखक क्या है, एक स्पष्ट वक्ता है। यानी इस चैप्टर को पढ़ने से हमें पता चलता है कि जो लेखक है हरिशंकर परसाई वो क्या है, एकदम स्पष्ट वक्ता है। यानी कि वो एकदम सब कुछ बात खुली खुली कह रहे हैं, सब कुछ मुंह पे कहने की आदत रख रहे हैं। यह बात को व्यंग्य के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। प्रेमचंद के व्यक्ति व्यक्तित्व की विशेषताओं को व्यक्त करने के लिए जिन उदाहरणों का प्रयोग लेखक ने किया है वे व्यंग्य को क्या बनाते हैं, और भी आकर्षक बनाते हैं। कड़वी से कड़वी बातों को भी अत्यंत सरलता से लेखक ने क्या किया है, व्यक्त किया है। या अप्रत्यक्ष रूप से समाज में जो दोष व्याप्त है उन दोषों या कुरीतियों पर क्या किया गया है, व्यंग्य किया गया है। ठीक है, यानी लेखक के द्वारा इस प्रेमचंद के पात्र को आधार बनाकर इस चैप्टर में समाज में जो बुराइयां है, जो समाज में कुरीतियां व्याप्त है, उन कुरीतियों पर व्यंग्य कसा गया है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, पाठ में टीले शब्द का प्रयोग, एक मिनट, पाठ में टीले शब्द का प्रयोग किन संदर्भों को इंगित करने के लिए किया गया होगा? यानी कि इस पाठ में कहीं कहीं टीले शब्द का प्रयोग किया गया है, तो इस शब्द का प्रयोग क्यों किया गया है वो हमें बताना है। तो पाठ में टीले शब्द का प्रयोग मार्ग की बाधा के रूप में किया गया है। किसके रूप में किया गया है? रास्ते में आने वाली रुकावटों को दर्शाने के लिए टीले शब्द का प्रयोग किया गया है। प्रेमचंद ने अपनी लेखनी के द्वारा समाज की बुराइयों को प्रस्तुत करने का क्या किया, प्रयास किया। ऐसा करने के लिए उन्हें बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। ठीक है, तो यहां पर जो टीले शब्द का अर्थ है वो मार्ग में आने वाली बाधाओं या रुकावटों को व्यक्त करने के लिए किया गया है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या सात दिया गया है, प्रेमचंद के फटे जूतों को आधार बनाकर परसाई जी ने यह व्यंग्य लिखा है। आप भी किसी व्यक्ति की पोशाक को आधार बनाकर एक व्यंग्य लिखिए। यानी कि इस चैप्टर में लेखक ने प्रेमचंद के फटे जूतों को आधार बनाकर समाज में व्याप्त कुरीतियों पर क्या किया है, व्यंग्य कसा है। तो इसी तरह आप भी किसी व्यक्ति की पोशाक को आधार बनाकर क्या कीजिए, उस पर एक व्यंग्य लिखिए। तो चलिए हम लिखते हैं। हमने यहाँ पर जो टॉपिक लिया है वो एक नेता पर लिया है। तो राजनीति जब से धन कमाने का जरिया बनी है तब से हर गली मोहल्ले में क्या पैदा हो रहे हैं, नेता पैदा हो रहे हैं। यानी जब से राजनीति में लोगों के धन कमाने का क्या हुआ है, एक रुतबा जगह है। यानी आज हर कोई केवल धन कमाने के उद्देश्य से ही राजनीति में आना चाहता है। इस कारण से आज हर गली मोहल्ले में क्या पैदा हो रहे हैं, नेता पैदा हो रहे हैं। जैसे ही छोटा मोटा चुनाव होता है, कई सारे नेता लोग तैयार हो जाते हैं। कुछ ऐसा ही हमारे पड़ोस में भी है। मेरे घर से चार घर छोड़ते ही पांचवा घर किसका है, नेताजी का है। लोग बताते तो है कि वे क्या है, दसवीं फेल है, पर इच्छाएं बड़ी बड़ी। इन्हें पूरा करने के लिए उन्होंने सफेद कुर्ता पायजामा सिलवाया है और एक क्या लिया है, एक बहुत ही शानदार जैकेट लिया है। वे पिछले चुनाव में खड़े हुए और भाग्य ने जोर मारा और वे क्या हो गए, जीत भी गए। विधायक बनते ही जोड़ तोड़कर क्या बन गए, मंत्री भी बन गए। अब वे अपने कुर्ते पायजामे का सही उपयोग कर विरोधियों को क्या लगवाया, उन्होंने ठिकाने लगवाया। उन पर हत्या, लूटपाट, अवैध वसूली के मुकदमे भी दर्ज हुए, पर उन पर कोई भी असर नहीं पड़ा। वे सर्वत्र अपने सफेद पहनावे के कारण दागों पर सफेदी का चादर डालते, सफेदी का चादर डाले क्या करते हैं, घूमते फिरते हैं। लोग जानते हैं कि सफेद कपड़े से उन्होंने कितने दाग छिपा रखे हैं। ठीक है, तो इस प्रकार यहाँ पर हमने एक राजनेता की पोशाक को व्यंग्य बनाकर, आधार बनाकर उस पर हमने एक व्यंग्य तैयार किया है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या आठ, आपकी दृष्टि में वेशभूषा के प्रति लोगों की सोच में आज क्या परिवर्तन आया है? यानी आज की इस दिखावटी दुनिया में, इस बनावटी दुनिया में, इस पोशाक को लेकर, वेशभूषा को लेकर लोगों के मन में क्या परिवर्तन आया है? तो अगर हम बात करें पहले जमाने की, तो पहले वेशभूषा का प्रयोग केवल शरीर को ढकने के उद्देश्य से किया जाता था। उस समय दिखावटी या दिखावेपन का कोई मतलब नहीं था। परिवर्तन ही समाज का क्या है, नियम है। इसीलिए समय के बदलते रूप ने वेशभूषा की परिभाषा को भी क्या कर दिया है, बदल दिया है। आज की स्थिति ऐसी हो गई है कि लोग फैशन के लिए इसका प्रयोग कर रहे हैं। यानी आज लोग अलग-अलग तरह के कपड़े केवल फैशन को बढ़ावा देने के लिए पहन रहे हैं, भले वो उन पर जचते हो या न जचते हो, भले उनसे उसकी मान मर्यादा को ठेस पहुंचती हो या ना पहुंचती हो, इनसे उन्हें कोई मतलब नहीं है। केवल वो दिखाना चाहते हैं, फैशन के नाम पर अपने आप को इस दिखावटी दुनिया में प्रस्तुत करना चाहते हैं। और समय के परिवर्तन के साथ अगर कोई स्वयं को न बदले तो समाज में उसकी उसकी प्रतिष्ठा भी नहीं बनती। यानी कि अगर समाज में कोई व्यक्ति आज भी अगर पुराने जमाने के कपड़े पहनता है तो लोग उस पर क्या करेंगे, हंसेंगे, समाज में उसकी कोई इज्जत नहीं होगी। स्वयं को समाज में प्रतिष्ठित करने के लिए लोग अपनी आर्थिक क्षमता से बाहर जाकर वेशभूषा का चुनाव करते हैं। यानी आजकल लोग वेशभूषा पर सबसे ज्यादा ध्यान लगे हैं। भले वो इतना नहीं कमाते हो, लेकिन महंगी महंगी पोशाक पहनना जरूर पसंद करेंगे ताकि वो लोगों को अपना रईसपन दिखा सके। ठीक है, आज वेशभूषा केवल व्यक्ति की जरूरत न होकर उसके व्यक्तित्व का भी एक अभिन्न अंग बन चुका है। यानी अगर आप अच्छे कपड़ों पहनेंगे तो निश्चित रूप से लोग क्या करेंगे, आपकी इज्जत करेंगे। ओह, ये तो अमीर आदमी है, तभी शायद इतने महंगे कपड़े पहने हैं। और एक बेचारा अगर कोई साधारण कपड़े पहन के आया है तो उसकी कोई लोग इज्जत नहीं करेगा, कहेगा ये कोई गरीब होगा, ऐसे वैसे कपड़े पहने। ठीक है, तो आजकल वेशभूषा को लेकर लोगों की काफी सोच बदल चुकी है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 9, पाठ में आए मुहावरे छांटिए और उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। यानी इस पाठ के अंदर कुछ मुहावरों का प्रयोग किया है, उन मुहावरों का हमें पहले लिखना है और उनके वाक्य प्रयोग भी करने हैं। देखें, पहला मुहावरा है अंगुली का इशारा, मतलब इसका अर्थ क्या होगा, कुछ बताने की कोशिश करना। मैं तुम्हारी अंगुली का इशारा खूब समझता हूं। दूसरा, व्यंग्य मुस्कान। व्यंग्य मुस्कान का मतलब क्या है, मजाक उड़ाना। तुम अपनी व्यंग्य भरी मुस्कान से मेरी तरफ मत देखो। तीसरा, बाजू से निकलना, मतलब कठिनाइयों का सामना न करना। इस कठिन परिस्थिति में तुमने मेरा साथ छोड़कर बाजू से निकलना सही समझा। बाजू का मतलब है समीप से होकर निकलना, मतलब कठिनाइयों का सामना नहीं करना बल्कि पास से होकर दूर चले जाना। ठीक है, अगला मुहावरा है रास्ते पर खड़ा होना, मतलब बाधा पड़ना या बाधा डालना। तुम मेरी सफलता के रास्ते पर खड़े हो, यानी किसी के बीच में रुकावट पैदा करना। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद के व्यक्तित्व को उभारने के लिए लेखक ने जिन विशेषणों का प्रयोग किया है, जिन विशेषणों का प्रयोग किया है उनकी सूची बनाइए। विशेषण क्या होते हैं? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर कौन-कौन से विशेषण शब्द प्रेमचंद के व्यक्तित्व को दर्शाने के लिए प्रयुक्त हुए हैं? पहला हुआ है महान कलाकार, सॉरी महान कथाकार, दूसरा उपन्यास सम्राट, उपन्यास सम्राट और तीसरा युग प्रवर्तक। यहाँ पर ये तीन विशेषण शब्दों का प्रयोग विशेषकर प्रेमचंद की विशेषताओं को प्रस्तुत करने के लिए प्रयुक्त हुए हैं। ठीक है, तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय के सभी प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व कर लिया है। उम्मीद करता हूं सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।